बॉलीवड एक्टर शाहिद कपूर इन दिनों दुबारा से पापा बनने के साथ साथ अपनी फिल्मों को लेकर भी काफी चर्चाओं में हैं बतादे शाहिद इन दिनों बत्ती गुल मीटर चालू की शूटिंग में काफी बिजी हैं वहीं शाहिद की एक और फिल्म है जिसके पिछले काफी दिनों से चर्चा हो रही हैं हम बात करें इम्तियाज अली की फिल्म की जी आँ खबरे पिछले काफी दिनों से आ रही है कि शाहिद इम्तियाज अली की फिल्म में नजर आने वाले हैं लेकिन अब खबर आ रही है कि शाहिद ने इस फिल्म को छोड़ दिया है खबरों के मताबिक शाहिद के कुछ परसनल रीजन्स के चलते उन्होंने इस फिल्म को छोड़ दिया और अब खबर है कि शाहिद का रोल अब राशकुमार राव प्ले करेंगे वहीं राजकुमार राव के रोल के लिए अभी तलाश जारी है आपको बता दे अगर इस फिल्में शाहिद इम्तियाज काम करते हैं तो दोनों की जोड़ी 10 साल बाद बड़े परदे पर वापिस आती है इससे पहले दोनों ने जब भी मेट जैसी ब्लॉक बस्टर फिल्म में काम किया था वेल फैंस तो यही चाहते हैं कि शाहिद कपूर इम्तियाज अली के साथ एक बाद फिर से बड़े परदे पर दिखाई दे नेक्स्त नाइट नीजरूम से सुगनान के रपोड़